आज अभी जिस टॉपिक पे मैं चर्चा करने जा रहा हूँ, इस टॉपिक का नाम है क्रिएटिव सोच, अर्थात सृजनात्मक सोच। समाज में जो देखने को मिलता है, अधिकतर जो आबादी है ये निगेटिव लोगों का आबादी होता है। बहुत कम समाज में होता है जो पॉजिटिव सोच के होते हैं। आखिर ऐसा क्यों होता है, कैसे होता है, ज़रा इस पर मैं चर्चा करने का कोशिश करता हूँ। अगर पूरे समाज के लोगों को अगर हम 100% मान के चलते हैं तो 98% इंसान जो होते हैं वो निगेटिव सोच के होते हैं, नकारात्मक सोच के होते हैं। उनचास परसेंट आदमी ये सोचकर हाथ पर हाथ रखकर बैठे रहते हैं, इनका ऐसा कहना है कि अब मैं बूढ़ा हो गया। और उनचास परसेंट ये सोचकर कोई काम नहीं शुरू कर पाते हैं, इनका ऐसा सोच होता है कि अभी मैं बच्चा हूँ। तो उनचास परसेंट ये सोचते हैं कि अब मैं बूढ़ा हो गया, मेरा उम्र हो गया, अब मैं किसी काम के लायक नहीं हूँ, यानी कि नया सोच इनमें जो आता है इस पर ये इम्प्लीमेंट नहीं करते हैं, कार्य नहीं करते हैं और ये हाथ पर हाथ रख कर बैठे रहते हैं। उनचास परसेंट सोचते हैं कि अभी मैं बच्चा हूँ, कल से पढ़ूंगा, कल से कुछ अच्छा काम करूँगा, परसों से करूँगा। और यही वजह है कि ये दोनों मिलकर 98% हो जाता है। और 98% जो समाज का जो हिस्सा होता है वो क्रिएटिव सोच, क्रिएटिव काम करना ही यानी शुरुआत ही नहीं कर पाते हैं। अब 100 में से 98% ये, ये तो आ, ऐसे लोगों का, निगेटिव लोगों का समूह है। अब 2% पर चर्चा करते हैं कि समाज के जो 2% होते हैं उनमें पॉजिटिव सोच होता है, अर्थात वो बूढ़े होते हैं 2% तो भी अच्छे कार्य करते हैं, अगर बच्चा होते हैं तो भी कार्य करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जब ज्ञान तब सियान। अब हम थोड़ा और इस पे चर्चा करते हैं कि आखिर कार्य करने के पद्धति में दोनों में अंतर क्या है। 98% लोगों के कार्य में क्या अंतर होता है, 2% लोगों के कार्य में क्या अंतर होता है। 98% इंसान जो होता है ये जीवन का शुरुआत डायरेक्ट हैंडेड से शुरुआत करना चाहता है। ये चाहता है मैं एक बार ही बड़ा बन जाऊं, इसीलिए परिणाम क्या होता है, लास्ट में जाकर ये कहाँ पहुंच जाते हैं, शून्य पर पहुंच जाते हैं। अर्थात ये जीरो पर जब इनका जब एज जब ख़त्म होता है तो ये अपने आप को जीरो पर पाते हैं। लेकिन 2% आदमी जो होता है कोई भी कार्य जो है तो जीरो से शुरुआत करता है। इनको पता होता है कि मेहनत क्या होता है, संघर्ष क्या होता है, और ये धीरे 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 कोई भी काम में आगे बढ़ते हैं और लास्ट में जाके हंड्रेड पर पहुंचते हैं और यहाँ के हीरो कहलाते हैं। तो ये 98 परसेंट जो होते हैं, ये बैठकर ये दो परसेंट लोगों का ही क्रिटिसाइज करते हैं, ऐसे कर रहा है, वैसे कर रहा है, ये पैरवी से आगे बढ़ रहा है। लेकिन ये दो परसेंट लोग ये सिर्फ अपने जो इनका जो लक्ष्य होता है, लक्ष्य पर फोकस करते हैं और लास्ट में ये हंड्रेड पर पहुंच के सफल हो जाते हैं और हीरो कहलाते हैं। तो ये ये अंतर हम स्पष्ट समझ गए कि क्रिएटिव सोच, जिसको सृजनात्मक सोच कह, कहते हैं, सृजनात्मक सोच का कुछ अच्छा करने का सोच, अर्थात अभी जो है इस हालात को और बेहतर कैसे बनाया जा सकता है, उस सोच को ही क्रिएटिव सोच, सकारात्मक सोच कहा जाता है। तो हम आप अंतर समझ गए होंगे कि समाज का अधिकतर जो हिस्सा होता है 98 परसेंट लोगों का होता है, उनचास परसेंट सोचता है कि अभी मैं बूढ़ा हूँ, अभी मुझसे कुछ नहीं होगा, और 49 परसेंट सोचते हैं, उनचास परसेंट कि अभी मैं बच्चा हूँ, आज करूँगा कल करूँगा। ये 98 परसेंट कुछ कर नहीं पाते हैं। जब कुछ करते भी हैं तो ये चाहते हैं कि एक बार मैं बड़ा बन जाऊँ, और ये लास्ट में जीरो पर पहुँच जाते हैं। लेकिन दो परसेंट इंसान जो होते हैं वो बच्चा है तो भी सृजनात्मक कार्य करते हैं, बूढ़े हैं तो भी करते हैं, और लास्ट में ये जीरो से शुरुआत करके समाज का ताना बर्दाश्त करके ये हंड्रेड पर पहुंचते हैं और हीरो कहलाते हैं। तो यही जो है ये समाज में इस बात को समझने का है कि हमको आपको किस तरफ रहना है, 98 परसेंट लोगों के साथ रहना है या दो परसेंट के लोगों के साथ रहना है। अगर हम 98 परसेंट लोगों के साथ हैं तो क्या हो सकता है, अगर हम दो परसेंट लोगों के साथ हैं तो क्या हो सकता है, ये हमको आपको सोचना है। और रह गई बात, तो ज़िंदगी ऐसा है कि कभी भी काम कहीं से भी कोई भी काम शुरुआत अच्छा काम किया जा सकता है, जिससे खुद अपना भला हो, समाज का भला हो, और क्या है जो लास्ट में जो जीरो से शुरुआत करके हीरो तक पहुंचा जाए। तो यही इस चैनल के माध्यम से the eagle by MD Merajuddin के माध्यम से कहना है कि हम आप हंड्रेड परसेंट जो समाज का जो हम हिस्सा हैं, इस हिस्सा में हमको दो परसेंट में रहना है, अर्थात बातें कम करके काम ज़्यादा करना है और लास्ट में सफल होना है। तो यही मेरा आपसे कहना है कि अभी जो समाज का जो स्थिति है, ज़्यादा जो आबादी है वो आप देखेंगे कि ताश खेलते रहते हैं, बच्चे भी अब नशा करने लगे हैं, ताड़ी शराब पीने लगे हैं। तो उनसे भी मेरा निवेदन है कि आप ताड़ी शराब को छोड़कर, आप जुआ को छोड़कर जो दो परसेंट लोग जो लोगों का जो आइडिया होता है, सोच होता है, उसमें आए, ताकि आप अगर आज आपका अच्छा रहेगा, आने वाले दिनों में भी आपके बच्चों का आपका कंडीशन अच्छा रहेगा। तो विजनरी यानी कि भविष्य का सोच जिसमें होता है वो विजनरी कहलाते हैं। तो विजनरी बनने का आवश्यकता है। तो ये हम आप समझ गए कि हमको आपको 98 परसेंट लोगों के साथ नहीं रह के दो परसेंट लोगों के साथ रहना है और कार्य निरंतर करते रहना है।
और खामोश होकर कार्य करना है, क्योंकि कार्य आप करेंगे तो लास्ट में हंड्रेड पर पहुंच जाएंगे, हीरो कहलाएंगे। तो ये चैनल जो भी देखेंगे उनसे निवेदन है कि इस चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें। ये channel The Eagle by Md Merajuddin देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।